और दाऊद के बारे में बतला रहे हैं आपको, दाऊद के अंदाज़ा आप यहाँ से लगा लीजिए कि 25 मिलियन डॉलर का यूएसए डॉलर का इसके ऊपर इनाम था। 25 मिलियन यूएसए डॉलर का इनाम था। भारत ही नहीं, अमेरिका के उसमें इंटरनेशनल उस पर इंटरपोल पर ये रेड नोटिस लिस्ट में था। चूँकि ये आईएसआई ने वहाँ के उसनों इस बात को माना है कि कोई पॉइजन उस पर ये हुआ। और कराची में जिस हॉस्पिटल में एडमिट है उस पर उनके आर्मी के लोग लगे हुए हैं, आईएसआई के एजेंट लगे हुए हैं, सब कुछ जो सीज कर दिया गया, किसी को मनाही आने जाने की। आपको बताना है कि रूपका लियाकत अली जी ने, जो इंडियंस जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने भी कहा है कि उनको जो सोर्सेस से पता चल रहा है कि अभी उसकी मृत्यु नहीं हुई, अभी दम नहीं निकला है।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। Dawood Ibrahim जो कि अंडरवर्ल्ड का एक बहुत बड़ा डॉन है और साथ ही मुंबई सीरियल बम ब्लास्ट 1993 का मुख्य आरोपी भी है, उसको लेकर के खबर ये सामने आ रही है कि अज्ञात लोगों ने उसे जहर दे दिया है, उसकी हालत गंभीर है और उसे पाकिस्तान के ही एक हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया है। फिलहाल ये जो खबरें सामने आ रही है वो पाकिस्तान की एक पत्रकार आरजू कासमी के हवाले से सामने आ रही है, क्योंकि उसने ये दावा किया है कि Dawood Ibrahim को जहर दिया गया है, उसकी हालत नाजुक है और पाकिस्तान में इंटरनेट को भी डाउन कर दिया गया है। अब इस खबर में कितनी सच्चाई है, Dawood Ibrahim कौन है, इसके बारे में डिटेल से बात करने जा रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार अजय जी। सर, स्वागत है आपका। अंडरवर्ल्ड का या यूं कहें कि भारत का मोस्ट वांटेड आतंकी है Dawood Ibrahim, इसको लेकर के जो सुबह से खबरें सामने आ रही है उसमें कितनी सच्चाई है? क्या वाकई में अज्ञात लोगों के द्वारा उसे जहर दे दिया गया है? क्योंकि हम पिछले कई दिनों से देख रहे हैं कि कुछ अज्ञात लोग हैं जो कि लगातार पाकिस्तान में छिपे आतंकियों का खात्मा कर रहे हैं। तो आपके हिसाब से इसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, जो आंधी बोएगा वो तूफान काटेगा। पाकिस्तान ने इन्हीं सब लोगों को अपने आप प्रश्रय दिया। अब वो चुन चुन करके वहाँ मारे जा रहे हैं अज्ञात लोगों के द्वारा, चुन चुन के जितने अपराधी थे उनका ये सेंटर बन गया था। और दाऊद के बारे में बतला रहे हैं आपको, दाऊद के अंदाज़ा आप यहाँ से लगा लीजिए कि 25 मिलियन डॉलर का यूएसए डॉलर का इसके ऊपर इनाम था। 25 मिलियन यूएसए डॉलर का इनाम था, जो वर्ल्ड का अभी तक का सबसे बड़ा है। दूसरे, भारत ही नहीं, अमेरिका के सबसे बड़े, अमेरिका के उसमें इंटरनेशनल उस पर इंटरपोल पर ये रेड नोटिस लिस्ट में था। रेड नोटिस लिस्ट में ये फर्स्ट नंबर पे था।
तीसरा आपको इसके बारे में बतला दे रहे हैं कि जो आरजू काशमी ने जो खबर दी है, आरजू काशमी उन जर्नलिस्टों में है, मैं आपको क्लियर कर दूं, जिन्होंने साफ शब्दों में कहा था कि पाकिस्तान में हिस्ट्री में पहली बार आर्मी के सेंटर पर पब्लिक घुस जाएगी, ये उन्होंने कहा था। और वहाँ पे पब्लिक एंट्री करके आर्मी कुछ भी नहीं कर पाएगी, ये उन्होंने कहा था और ऐसा हुआ अभी कुछ ही महीनों पहले। दूसरा उन्होंने कहा था, इमरान खान के लिए कहा था कि इमरान खान को वहाँ के लोग जो हैं वो और ISI मिलकर के सत्ताच्युत कर देंगे, इनको जेल कर देंगे, वो भी सही निकले। ये भी इनकी खबर सही है। और इसमें आपको बताना है, इसके पहले भी पाकिस्तान में तमाम जब आतंकवादी मारे गए तो ये हुआ कि नहीं मारे गए हैं, पाकिस्तान की जो फोर्सेस थी वो यही उसको खंडन करती रही और मामले को दबाती रही। अभी भी आपको बताने दबा रहे, उसका सबसे बड़ा सबूत बता दें, कराची बंदरगाह पे कल बत्ती गुल रही है काफ़ी देर तक। दूसरी बात, आगा खान हॉस्पिटल से अभी कुछ देर पहले मियाँ दाऊद की बहन, मियाँ दाऊद की फैमिली और एक बॉडी को लेकर के निकले हैं आगा खान उस हॉस्पिटल से, जिसमें ISI के अधिकारी भी थे। ये एक पुष्टि होती है। अब बात आती है कि कहाँ तक ये सच है, तो आपको बता रहे हैं हसीना पारकर के उससे भी ये प्रूफ हुआ है। दूसरा, मियाँ दाऊद की जो फैमिली है उसको भी वहाँ कल भी देखा गया, आज भी देखा गया और बाकायदे देखा गया। उनके मियाँ दाऊद की फैमिली को, पूरी फैमिली को देखा गया। इवन मियाँ दाऊद की बहन भी थी, मियाँ दाऊद की वो, तो उससे कई चीज़ों से प्रूफ। दूसरी बात, वहाँ का जो सबसे बड़ा सबूत जो है वो सबूत है, वो उन्होंने अपने Twitter अकाउंट में दिया, अनवर उल हक काकड़ ने। अनवर उल हक काकड़ का उनके काफ़ी वैल्यूएबल होते हैं एक्स मीडिया में, सोशल मीडिया पे भी उन्होंने अभी वो किया है अपना उसमें, तो उसमें उन्होंने लिखा है the मसीहा ऑफ ह्यूमनिटी, मतलब उसके लिए लिखा है चूँकि उनके वो बहुत मानते हैं। द मसीहा ऑफ ह्यूमनिटी, ये दाऊद के लिए लिखा है, the Messiah of humanity dear to every Pakistan heart our beloved His Excellency Dawood Ibrahim passed away due to Karachi. May Allah grant him the highest position in Jannat. उन्होंने ये भी लिखा, इना इल्लाही व इला इल्लाही रजीऊन। ये जो है अनवर उल हक काकर ने अपने Twitter उस पर भी दिया, सब में दिया है। ये उनका सबसे बड़ा ऑथेंटिक प्रूफ है।
अच्छा, आप ये कहना चाहते हैं कि जो भी खबरें इस वक्त पाकिस्तान से आ रही है, फिर चाहे वो पाकिस्तान की पत्रकार हो आरजू, या फिर जो आप काकर का नाम ले रहे हैं, या फिर जिस तरीके से हॉस्पिटल में जो चीज़ें देखने को मिली है कि कैसे हसीना पारकर हो या फिर उनके रिलेटिव्स हो, एक बॉडी निकल के निकली है, तो इससे ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि Dawood Ibrahim का खात्मा हो चुका है।
देखिए, मैं आपको क्लियर कर दूं, कल डॉन में, फ्रंटियर पोस्ट में, नवाए वक्त में और जंग में ये खबर चली, उसी के तुरंत बाद Twitter वगैरह सब सीज हो गए, उसी के तुरंत बाद Twitter वगैरह सब सीज हो गए। फिर बॉम्बे के एक पत्रकार ने कोशिश की, उनका भी क्लियर नहीं हुआ। उसके बाद अल जजीरा ने हल्का सा वो दिया है, उसके बाद सभी जगह इनके जितने भी एक्स अकाउंट्स हैं, शाम को वहाँ पे एयरपोर्ट में बिल्कुल अंधेरा रहा। तो कई चीज़ इसके पहले भी ऐसा हुआ है, जब इस तरह की कोई बात हुई है, अभी एक ऊपर और अटैक हो गया था, तब भी उन्होंने Twitter वगैरह सब वो कर दिए थे। मगर ये कंफर्म हो गया कि अननोन उसमें, चूँकि ये आईएसआई ने वहाँ के उसनों इस बात को माना है कि कोई पॉइजन उस पर ये हुआ। और कराची में जिस हॉस्पिटल में एडमिट है उसके चारों ओर आप समझ लीजिए जितनी बिल्डिंगें हैं उस पर उनके आर्मी के लोग लगे हुए हैं, आईएसआई के एजेंट लगे हुए हैं, सब कुछ जो सीज कर दिया गया, किसी को मनाही आन जाने की। और इस खबर की जो है आपको बताना है कि रूपका लियाकत अली जी ने, जो इंडियंस जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने भी कहा है कि उनको जो सोर्सेस से पता चल रहा है कि अभी उसकी मृत्यु नहीं हुई, अभी दम नहीं निकला है, मतलब वो किसी भी वक्त मर सकता है। इसके अलावा आपको बता देना है कि इनका है क्या, 2011 में इसी Dawood Ibrahim ने पत्रकार ज्योतिर्मय डे की हत्या कराई थी और एक्सेप्ट भी किया था। इसके अलावा अवैध गतिविधियों के बारे में उन्होंने, चूंकि ज्योतिर्मय डे ने लिखा था तो इन्होंने बहुत उससे कत्ल कराया था, और जो शूटर थे उन लोगों ने भी इस चीज़ के मैसेज दिए थे, इन्होंने बाकायदे अपने उस पर पुष्टि की। 2006 में प्रमोद महाजन की हत्या में भी प्रमीर महाजन का दाऊद से संबंध हुए थे और प्रमीर महाजन को बैक करने पे इनका हाथ था। 2000 में जूता व्यवसायी परीक्षित ठक्कर का अपहरण व हत्या अगले ने कराई थी और उससे अगले से काफ़ी बड़ी वसूली की थी। 1993 में भारत में RDX और हथियारों की तस्करी में इसका हाथ था, इसने खुद एक्सेप्ट किया था। 1997 में संगीत दिग्गज गुलशन कुमार की हत्या में भी इनका पूरा हाथ था, इन्होंने एक्सेप्ट किया था दाऊद ने। इसके अलावा 2010 में जर्मन बेकरी ब्लास्ट में 17 लोग मारे गए थे, 60 लोग घायल हुए थे, उस पर भी इनका हाथ था, इन्होंने खुद उसकी पुष्टि कराई थी। इन सब के अलावा आपको बताना है अगले का संबंध तैयबा उससे लश्कर तैयबा से रहा है। लश्कर तैयबा इन्होंने मिल करके काफ़ी वो किए। ये उपनाम से रहता था, फर्जी पासपोर्ट बनवाता था और वो अपना नाम रूप सब कुछ बदल देता था, अधिकतर जगह बदलता था। ये इसके पहले तेज डिफेंस कॉलोनी कराची में रह रहा था, उसके बाद मियाँ वाली गली में रहा। मियाँ वाली गली के बाद ये रेशम वाली गली में रहा है। इसके बाद इसकी जो प्रूफ हुआ है, ये लाहौर में भी कुछ दिन आया, पर लाहौर से खतरे की वजह से ये वापस कराची चला गया था।
अच्छा पत्रकार जी, आपने इसकी पूरी डिटेलिंग बताई कि कैसे उसने पाकिस्तान में भी अलग अलग लोकेशंस चेंज किया है, लेकिन अगर हम बात पाकिस्तानी गवर्नमेंट की करें तो पाकिस्तान की सरकार ने इस बात से हर बार इनकार किया है कि पाकिस्तान में किसी भी आतंकी को शह दिया हो, फिर चाहे वो Dawood Ibrahim हो, मसूद अजहर हो या फिर तमाम जो आतंकी है, उसको लेकर के पाकिस्तानी गवर्नमेंट यही कहती रही है कि उन्होंने किसी भी आतंकी को शह नहीं दिया है।
देखिए, पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने बाकायदे इसके लिए रेड कॉर्नर नोटिस भी इशू की गई थी और पाकिस्तान गवर्नमेंट लगातार ये कहती रही कि ये मेरे यहाँ नहीं है, जबकि अभी कुछ दिन पहले अल जजीरा चैनलों के लोगों ने तेज डिफेंस कॉलोनी में इनसे मुलाकात की थी, इनसे बाकायदे मुलाकात की थी, उस चीज़ की पुष्टि होती है। दूसरा आपको बता दें, 2008 में जो बम ब्लास्ट, ये शेख दाऊद हसन नाम से कराची में रह रहा था, शेख दाऊद हसन नाम से कराची में रह रहा था। 2008 में जो बम हमले हुए हैं उसमें और 2010 में पूरे जर्मन बेकरी विस्फोट में इसी का हाथ था। और इसके अलावा 1993 पे इसी ने हमले बॉम्बे में कराए थे, जिसमें 257 लोग मारे गए थे और 700 से अधिक लोग घायल हुए थे। अब यहाँ से अंदाज लगा ली। दूसरा, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में, एयर इंडिया बिल्डिंग में और शिवसेना के हेडक्वार्टर में और मुंबई के 12 प्लेसेस पे अगले ने हमले कराए थे, जिसमें 257 से अधिक लोग मारे गए थे। ये दुबई भाग गया था, दुबई के बाद पाकिस्तान आया, दुबई ने बाकायदे प्रूफ किया था। पाकिस्तान ने भी इसने कई लोगों को इंटरव्यू दिए जिससे बाकायदे सबूत हुआ है। रेशम वाली गली और डिफेंस कॉलोनी के दोनों के बाकायदे इसके इंटरव्यू वगैरह हुए और इसने एक्सेप्ट किया है, मतलब इसने नहीं एक्सेप्ट किया, जिन चैनलों ने किया उन्होंने एक्सेप्ट किया। 2008 में मुंबई में इसी के हमले से 166 लोग मारे गए थे, 300 लोग घायल हुए थे। लश्कर तैयबा के 10 आतंकवादियों ने अंजाम दिया था, जिन्होंने एक्सेप्ट किया था। दूसरा आपको बताना है, जो बॉम्बे में ये कांड हुआ था, ताजमहल ओबेराय होटल में और टाइटन छत्रपति शिवाजी टर्मिनल और नरीमन हाउस में, वहाँ पर इसी ने समुद्र के रास्ते से इन सबको भेजा था। उनके भागने के लिए, उनको भेजने में बाकायदे इसकी पुष्टि हुई थी। और जो लोग पकड़े गए थे, इवन जो कसाब पकड़ा गया था, कसाब ने भी इसकी पुष्टि की थी कि पूरा गेम पाकिस्तान से था। और वहाँ से तीसरी आपको बताना है सबसे बड़ी बात, इसके ऊपर अभी तक अगर कोई बना पाया, ये इससे दबा नहीं है, इसको दबाया तो सिर्फ ठाकरे, प्रमोद महाजन और भाजपा के लोग। अफसोस की बात ये मुल्क की ये रही कि हिंदुस्तान जैसे मुल्क के तमाम जो लीडर्स जो हैं, आज जो INDI गठबंधन में बड़े अच्छे अच्छे पोस्टों में, उनका इनसे खुला प्रश्न रहा।
तमाम फिल्मी हीरोइनों को ये आप समझ लीजिए उसमें डायरेक्ट उठा लेता था, अपनी पार्टी में बुला लेता था। यहीं तक नहीं, इसका एक बहुत छोटा सा चमचा अबू सलेम मोनिका बेदी जैसी टॉप की हीरोइन को अपने यहाँ बंधक बना के रखा रहा। दूसरी बात है, सबसे बड़ी पुष्टि हसीना पारकर के सूत्रों से हुई है कि उनके भी उन्होंने अपरोक्ष रूप से स्वीकार किया है कि कोई घटना हुई है। अब ये कहाँ तक है, चूँकि इसकी पुष्टि जब तक पाकिस्तान नहीं कर सकता, उसकी बॉडी का वो नहीं हो, तब तक कुछ भी कहा नहीं जा सकता है।
फिलहाल अजय पत्रकार जी ने इस पूरे मामले को लेकर के अपनी राय रखी है और कहीं ना कहीं जिस तरीके से मोस्ट वांटेड आतंकी Dawood Ibrahim को लेकर के जो खबर सामने आ रही है, फिलहाल वो पूरी तरीके से पुष्ट नहीं हुई है क्योंकि पाकिस्तानी सरकार ने इसकी पुष्टि नहीं की है। लेकिन जो पत्रकार है वहाँ के और जो भी सोशल मीडिया पर जितने भी पत्रकार है, फिर चाहे वो पाकिस्तानी पत्रकार हो या फिर इंडियन पत्रकार हो, इस बात को तो ज़रूर मान रहे हैं कि इस वक्त Dawood Ibrahim की जो हालात है वो काफ़ी ज़्यादा नाजुक है और वो हॉस्पिटल में एडमिट है। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।